नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों आज हम अपनी व्यंजन संधि के कुछ एक जो आखिरी के बचे हुए नियम हैं उनके बारे में देखेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। दोस्तों इससे पहले हमने त संबंधी जो अपने पांच छह नियम थे उनको पढ़ लिया था। आज हम पढ़ेंगे उपसर्ग संबंधी कुछ नियम है दोस्तों। इससे पहले हमने सम और परि उपसर्ग के बारे में थोड़ा सा दोस्तों पढ़ लिया था कि उनके साथ अगर किसी अन्य वर्णों का योग हो जाता है तो उसमें क्या क्या चीज़ें हो जाती हैं। और यहाँ पर हम दोस्तों आज पढ़ रहे हैं निर और दुर उपसर्ग संबंधी नियम। तो ये दो उपसर्ग हैं दोस्तों। उपसर्ग मैंने पहले भी आपको बता दिया, जो शब्दों से पूर्व जो शब्द जुड़ जाते हैं और शब्दों में परिवर्तन कर देते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें उपसर्ग कहा जाता है। क्लियर है दोस्तों? तो आज हम देख रहे हैं निर और दुर उपसर्ग संबंधी जो नियम है। देखिए ये क्या कहता है, इसमें कहते हैं कि निर और दुर उपसर्ग के बाद यदि र वर्ण आए, देखिए कौन सा वर्ण आए, र वर्ण आए, तो प्रथम र वर्ण का लोप हो जाता है और पहला वर्ण दीर्घ में बदल जाता है। देखिए प्रथम र वर्ण का क्या हो जाता है, इसमें लोप हो जाता है। निर और दुर में जो पहला है देखिए उसका क्या हो जाएगा, पहले वाले र का क्या हो जाएगा, लोप हो जाएगा। और जो प्रथम वर्ण है, प्रथम वर्ण का मतलब है नी, जो ये नी है ये किसमें बदल जाएगा, ये बदल जाएगा इसमें, बड़ी वाली नी में। तो इसको कहते हैं दीर्घ होना। ठीक है दोस्तों, तो देखिए इसके उदाहरण देख लेते हैं। जैसे नीर, निर जमा रस, तो नीरस। तो इसमें देखिए क्या है कि जो र है, यहां भी र है और आगे भी र है, तो ये कहते हैं कि इसमें क्या हो जाएगा, जो प्रथम र है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, वो लुप्त हो जाएगा। तो आगे वाला रस हम पहले लिख देते हैं, देखिए ऐसे आगे वाला र हमने लिख दिया और स भी लिख दिया। ठीक है, फिर ये कह रहा है कि जो प्रथम वर्ण है वो क्या हो जाएगा, दीर्घ में बदल जाएगा। तो नी छोटा है तो ये किस में बदल जाएगा, बड़े में बदल जाएगा, और ये इस तरीके से हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? बहुत सिंपल है इसको समझना, बस आपने इसको थोड़ा सा इसमें याद रखना है कि इसमें क्या है, उपसर्ग संबंधी नियम लगा है, न कि कोई दूसरा नियम। क्लियर है दोस्तों? और जब हम निर और दुर ये जो उपसर्ग संबंधी नियम कर रहे हैं दोस्तों, ये विसर्ग संधि के तरीके से भी हम इसको क्या कर सकते हैं, इसको इसको विच्छेदित कर सकते हैं। क्योंकि जो देखिए आप अगला जो शब्द देख रहे हैं निरोग, तो ये आपको मिल जाएगा किसमें, विसर्ग संधि में भी। अगर मान लीजिए आप लोगों को दोनों ऑप्शन होंगे, विसर्ग संधि का भी और व्यंजन संधि का भी, ठीक है, तो ज़्यादातर इसको किस तरीके से ही काटा जाता है, इनको देखा जाता है जो हमारे विसर्ग संधि है उनके नियमों के अनुसार। लेकिन जब उपसर्ग से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा तब हमारा उत्तर क्या होगा, तब हमारा उत्तर होगा कि इसमें क्या है, व्यंज व्यंजन संधि है उपसर्ग के चलते। क्लियर है दोस्तों? अगला देखिए, जैसे दूर राजा, तो दुराजा, तो इसमें भी क्या है, राजा का राजा ही रह जाएगा और पीछे क्या हो जाएगा, र खत्म हो जाएगा और बड़ा दू लग जाएगा, बस सिंपल सा इतना ही है इसमें। क्लियर है दोस्तों? तो ये था दुर और निर जो हमारे दो उपसर्ग हैं उनके संबंधित नियम। अब हम आगे देख लेते हैं अगले जो नियम है व्यंजन संधि के उनके रूप। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले देखिए ये क्या कह रहा है इसमें। ये बोल रहा है कि अ आ के अलावा अन्य स्वर के साथ स वर्ण आए तो स के स्थान पर श वर्ण होता है। देखिए अ आ के अलावा, ठीक है, अन्य स्वर तो कितने ग्यारह स्वर हैं तो, तो उसके अलावा जो जो भी आए, ठीक है, स वर्ण आए तो उनके साथ क्या आए, इन अ आ और के अलावा जो अन्य स्वर हैं उनके साथ क्या आ जाए, स आ जाए स्लेट वाला, ठीक है, वर्ण आए तो स के स्थान पर श षटकोण वाला हो जाता है, या यूं कहें जो ये स है उसके स्थान पर दूसरे वाला श, पेट कटा श जिसको बोलते हैं, वो वाला हो जाता है। देखिए बहुत सिंपल है इसको समझना भी, जैसे वी जमा सम विषम, तो देखिए हमने कुछ भी नहीं किया, वी में क्या था, ई थी ना, छोटी ई, ठीक है, छोटी ई थी और आ के क्या है वो अलावा है, और आ के भिन्न है ना, भिन्न स्वर है, ठीक है, आगे क्या है, सवर्ण है, ठीक है, आगे क्या है, सवर्ण है, तो इस सवर्ण के स्थान पर हम क्या जोड़ देते हैं, ये श जोड़ देते हैं, ठीक है, आगे क्या है, म है, तो ये हम इसको ऐसे लिख देंगे, ठीक है, वी जमा सम, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। अगला उदाहरण देखिए, अभि जमा सेक, तो यहां पर भी छोटी ई है, आगे स है, स की जगह सीधे श जोड़ दिया तो अभिषेक हो गया। सु जमा समा सुषमा, वी जमा साल विशाल, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। तो ये बहुत सिंपल है। इसके कुछ एक अपवाद भी हैं दोस्तों, इसके कुछ एक क्या हैं, अपवाद भी हैं। देखिए कहते हैं ना एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर, तो इसमें वो बात लागू होती है कि जरूरी नहीं है कि इसमें क्या है कि सौ का शौ ही बनेगा। कुछ एक शब्द ऐसे हैं जहां पर क्या है, होता है, जहां पर सिर्फ और सिर्फ संयोग हो जाता है। देखिए अनु प्लस सार अनुसार, तो यहां पर कुछ भी बदलाव नहीं हो रहा है, सिंपल उसको हम योग कर रहे हैं, उसको इकट्ठे कर रहे हैं। वी जमा सर्ग विसर्ग, वी जमा स्मरण विस्मरण। क्लियर है दोस्तों। तो ये कुछ एक इसके अपवाद हैं, किसके, जो स संबंधी नियम आप इनको कह सकते हैं कि श संबंधी नियम है ये षटकोण वाला श, ठीक है, कि बीच में क्या होता है इसमें कि एज इट इज वैसा का वैसा ही शब्द जुड़ जाता है, संयोग हो जाता है। क्लियर है दोस्तों। तो अगला इसका नियम है, देखिए ये कहते हैं कि ई और उ जो ये लघु स्वर हैं, ठीक है, या ह्रस्व स्वर जिसको कहते हैं, ई और उ के बाद स्थ आए तो, स्थ का मतलब है आधा स और थ, ये आए तो ष्ठ, तो ये ऐसे भी लिख सकते हैं आप, ठीक है, ये वाला।
तो स्थ किसमें बदल जाता है? ष्ठ में बदल जाता है। तो स और थ देखिए कौन सी ध्वनियाँ हैं, स और थ कौन सी ध्वनियाँ हैं? ये हैं दंत्य ध्वनियाँ, ठीक है। कौन सी ध्वनियाँ हैं ये? दंत्य हैं। तो ये किसमें बदल जाएगी? श और ठ में। तो श और ठ किसमें है? मूर्धन्य ध्वनियाँ। तो ये कौन सी ध्वनियाँ हैं? ये है मूर्धन्य, ठीक है। तो ये किसमें बदल जाएंगे? देखिए मूर्धन्य में बदल जाएंगे, है ना, स्थ और ष्ठ। तो स की जगह देखिए क्या आ रहा है, ये वाला श आ रहा है ना, और थ, थ क्या है? दंत्य है। तो थ कौन से नंबर पर है? देखिए देखिए दोस्तों, जैसे हम वर्ग के वर्णों के बारे में पढ़ते हैं ना, वर्ग के अंदर आने वाले पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो त पहला है, थ क्या है? दूसरा है, ठीक है, थ दूसरा है ना। तो ठ देखिए कितना है, ट वर्ग का दूसरा है, तो कहां पर बदल रहा है? यहां देखिए, जैसे हमने यहां लिखा है त थ, तो ये त पहले पे है, ये दूसरे पे है, ठीक है। ठीक वैसे ही नीचे देखिए किस पे, जो ठ में ये बदल रहा है, ये कैसे बदल रहा है? देखिए ट वर्ग का पहला ट है, दूसरा क्या है? ठ है, ठीक है। तो इनका उच्चारण स्थान क्या है? दंत्य है, ठीक है। इनका क्या है? मूर्धा है, इनका क्या है? मूर्धा है। तो ये कह रहा है कि जो ये स्थ है, स की जगह तो आ जाएगा ये वाला श, लेकिन जो थ है वो किसमें? मूर्धन्य वर्ण में बदल जाएगा। अगर पहला है तो, अगर यहां पर त होता तो ये ट में बदलना था, लेकिन यहां पर थ है तो ये किसमें बदल रहा है? ठ में बदल रहा है, ठीक है दोस्तों। तो स्थ के स्थान पर क्या आ जाएगा? ष्ठ आ जाएगा। देखिए इसके उदाहरण देख लेते हैं। उदाहरण देखिए, जैसे प्रति जमा स्थान, प्रतिष्ठान। तो देखिए प्रति में क्या है, छोटी ई की मात्रा है ना, यहां पर देखिए ये वाली मात्रा है ना, इसमें छोटी ई वाली, ठीक है, या लघु जिसको कहते हैं। और आगे क्या है? स्थ है, स और थ है ना। तो ये क्या कह रहा है कि छोटी ई में कोई बदलाव नहीं होगा, प्रति का प्रति ही रहेगा। स्थान की जगह क्या जोड़ देंगे हम? स्थ की जगह क्या जोड़ देंगे? ष्ठ जोड़ देंगे। तो आगे ष्ठ में क्या लगी है? आ की मात्रा लगी है, फिर इसमें नौ है, तो ये हम ऐसे कर देंगे इसको प्रतिष्ठान। क्लियर है दोस्तों? यहां पर देखिए किसमें बदल रहा है, ये स्थ ष्ठ में बदल रहा है। क्लियर है? आधा श और ठ, आधा श षटकोण वाला मूर्धन्य जो श है उसमें ये बदल रहा है। क्लियर है दोस्तों? अगला उदाहरण देखिए युधिष्ठिर। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि युधिष्ठिर में युधिष्ठिर का संधि विच्छेद कीजिए। तो युधि जमा स्थिर, जो युद्ध में स्थिर रहता हो, ठीक है, उसको क्या कहते हैं? युधिष्ठिर। देखिए यहां पर अनेक शब्दों के लिए एक शब्द भी हो गया कि युद्ध में स्थिर रहने वाला युधिष्ठिर, ठीक है। युधि, युधि में छोटी ई की मात्रा है, देखिए यहां पर छोटी ई की मात्रा है, आगे स्थिर स्थ है ना यहां भी, तो इसमें हमने क्या कर दिया, इसमें भी हमने सिंपली ष्ठ, ये वाला ष्ठ जोड़ दिया। क्लियर है? अनुस्थान, अनु प्लस स्थान, तो इसमें क्या होगा? अनुष्ठान। क्लियर है दोस्तों? तो ये था आपका ठ संबंधी नियम कि श और ठ ये जहां पर होंगे तो उसमें हमारा क्या होगा, व्यंजन संधि होगा। क्लियर दोस्तों? अगला है देखिए कि श के बाद अब त थ आए, तो ये पहले वाले नियम से ही मिलता जुलता है। अब यहां पर त थ आए तो त थ मूर्धन्य वर्णों में बदल जाते हैं। देखिए उत जमा कृष्ट, अब त बदल रहा है ना, तो तो थ में क्या आ जाएगा, ठ, ट और ठ। उत जमा कृष्ट, तो उत्कृष्ट में देखिए लास्ट में क्या है, श है ना, आगे क्या है, तो है, तो तो क्या, तो दंत्य था, तो पहले भी हमने कहा कि इसका क्या होगा, ट होगा, जो ये वाला, ठीक है, ट वर्ण, ठीक है। तो उत जमा उत्कृष्ट जमा त, उत्कृष्ट, क्लियर है। तो यहां देखिए इसमें क्या लगा है, लास्ट में ट लगा है। जैसे वृष जमा ती, वृष्टि, तो वृष में श आधा है, उसके बाद ती है, तो ती का क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा। तो पहला है, ट भी अपने वर्ग का प्रथम है, तो ये त दंत्य है, ट मूर्धन्य है, ठीक है। तो इसलिए ये क्या हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं एक दूसरे के साथ। अगला देखिए ईश जमा त, ईशट, इष्ट, ईश जमा त इष्ट, ठीक है। इसमें भी ये वाला नियम काम कर रहा है। आगे है श, श जमा थ, तो यहां देखिए थ है, तो थ की जगह क्या आ रहा है यहां पर, अब थ आ रहा है। आप इसको ऐसे भी लिखते हैं षष्ठ, या यूं कहें अगर यहां पर षष्ठ जमा थी होता तो क्या होना था, षष्ठी। क्लियर है दोस्तों? तो ये है अगला नियम। अब हम देख लेते हैं इसके बाद दोस्तों कि न संबंधी जो नियम है, जो हमारे व्यंजन संधि का आखिरी नियम है। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है, ये कहता है कि नौ वर्ण से पूर्व यदि री, र और श आए तो नौ के स्थान पर नौ हो जाता है। देखिए इसमें क्या होता है दोस्तों, इस वाले नियम में जो नौ संबंधी नियम है, इसमें आपने सिंपली याद रखना है कि नौ के बाद या पहले क्या आ जाए, मतलब ये तीन वर्ण आपको कहीं भी दिख जाए, री, र और श, तो नौ किसमें बदल जाता है दोस्तों, नौ बदल जाता है नौ में। तो ये नौ कौन सा है, ये ट वर्ग का अंतिम जो वर्ण है उसमें बदल जाता है। परिणाम में नाम में क्या है, नौ आ रहा है, क्लियर है ना। तो उससे पहले र आ रहा है ना, परी, परी में क्या आ रहा है, र आ रहा है ना, तो ये किसमें बदल जा, बदल जाएगा, देखिए नौ में बदल जाएगा नौ उसके बाद। क्लियर है। तो नौ संबंधी नियम में कुछ नहीं करना है आपने, सिंपली आपने नौ के स्थान पर नौ जोड़ देना है, चाहे वो र और री और श ये चाहे कहीं भी हो, आपने क्या करना है, सिंपली नौ के स्थान पर नौ जोड़ देना है। जैसे अगला देखिए राम प्लस अयन, तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि इसमें क्या है, दीर्घ संधि है, लेकिन इसमें व्यंजन संधि का नौ संबंधी नियम काम करता है। देखिए पहले इसका जो वो हो रहा है वो किससे हो रहा है, राम प्लस अयन, ठीक है, राम प्लस अयन। तो पहले क्या होगा कि रामा, रा और मा, अयन, तो न है ना यहां पर भी, तो न से परिवर्तन किसमें हो जाएगा, न में, ठीक है। तो इसलिए इसमें क्या हो जाएगा, रामायण। इसलिए इसका संधि विच्छेद क्या मानते हैं, ये है व्यंजन संधि न संबंधी नियम के तहत। क्लियर है दोस्तों? न है, आगे देखिए अयन, पीछे क्या है, र है, ठीक है, पूर्व में क्या है, र लगा है। अगला है, अगला है कृष्ण जमा ना, तो इस न के साथ पहले क्या है, मूर्धन्य वाला जो है श लगा है, तो इसका क्या हो जाएगा, कृष्णा। ये था दोस्तों नौ संबंधी जो पहला नियम है वो कि अगर नौ वर्ण से पूर्व री, र और श आए तो नौ के स्थान पर नौ हो जाता है। अब हम नौ संबंधी जो दूसरा नियम है वो देख लेते हैं दोस्तों क्या है। इस नियम में देखिए क्या कहते हैं कि नौ वर्ण के साथ अन्य कोई भी शब्द आए तो नौ वर्ण का लोप हो जाता है। देखिए ये कह रहा है कि नौ वर्ण के साथ अन्य कोई भी शब्द आए तो नौ वर्ण का क्या हो जाता है, लोप हो जाता है, ठीक है। नौ वर्ण के साथ अन्य कोई भी शब्द आए, कोई भी हो चाहे। देखिए यहां पर उदाहरण देख लेते हैं, युवन प्लस अवस्था, युवन प्लस अवस्था। तो बहुत सारे लोग इसमें दीर्घ संधि करते हैं कि ये दीर्घ संधि है, युवा प्लस अवस्था, लेकिन यहां पर भी नौ वर्ण का जो क्या है नियम काम करता है। देखिए कैसे, युवन, युवन में क्या है, लास्ट में नौ लगा है, आगे क्या है, अवस्था है, तो इसको हम क्या करेंगे, नौ को हटा देंगे, नौ का लोप कर देंगे ना, आगे क्या है, अवस्था है, तो दूसरी टाइम इसमें क्या हो जाएगा, व में अ ऑलरेडी है, आगे अ है, तो यहां पर दीर्घ संधि अब काम करेगी, फिर आएगा ऐसे ये, ठीक है दोस्तों। तो ये हो जाएगा फिर युवावस्था, युवन प्लस अवस्था। क्लियर है, ये था पहला। अगला जो इसका उदाहरण देखिए, प्राणी जमा विज्ञान, तो प्राणी विज्ञान, ठीक है, तो इसमें ऐसे हो जाएगा ये, ठीक है, प्राणी विज्ञान, तो इसमें ये किस तरीके से हो जाएगा, ऐसे बदल जाएगा। देखिए इसमें हमने कुछ भी नहीं किया, सिंपल हमने नौ का क्या कर दिया, लोप कर दिया। जैसे स्वामी भक्ति, तो इसमें क्या होगा, स्वामिन की स्वामिन प्लस भक्ति, मतलब नौ हल, नौ क्या है, लुप्त हो जाएगा और भक्ति को एज इट इज वैसे ही जोड़ देंगे। आत्महंता, आत्महंता मतलब जो खुद को, खुद की मृत्यु करे, है ना, उसको क्या कहते हैं, आत्महंता। तो आत्मन प्लस हंता, तो इसमें क्या हो जाएगा, देखिए आत्मन प्लस हंता, क्लियर है, नौ हलंत है, नौ लुप्त है और हंता को हमने ठीक वैसे ही लिख दिया, तो उसका क्या हो जाएगा, आत्महंता। तो ये था दोस्तों नौ संबंधी दूसरा नियम। फिलहाल हम व्यंजन संधि यहीं पर संपन्न होती है दोस्तों। जो मुख्य मुख्य इसके नियम थे वो मैंने आपके साथ डिस्कस किए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों प्लीज इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।